कैसे आप लोग और आज में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप मौसम भी एक बहुत अचा फूट आप सबको पता ही होगा इसको यूज करके कैसे अपने स्किन के लिए बहुत जादा ग्लोइंग डियाइवाइ कर सकते हैं तो सबसे इंपोर्टं चीज आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करते हैं अप लोग सब्सक्राइब करते हैं misses support मिलता है motivation मिलता है लोगो कर दिया करो and सबसे पहली चीज वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यह बता दू की मैं मौसंबी का यूस कर यह इसी ली आपको यह वाला फ्रूट ज़ा भी समच सेल जाएंगा आपको आपके असपास किसी भी फ्रूट शॉप में यह वाला फ्रूट यूस कर जूं बेरी सब्सक्राइब से एक क्यानने पेमुट आंदिट उसके तो हुआ हमारी सब्सक्राइब अभर आम इसमें तो next चीज हमनी उसके बारें बता देती है। Next is honey. तो हम honey यूज करने वालें. तो जो honey है उसके भी बहुत सारे benefits हैं. तो मैं इसके benefits सबसे पहले आपको बता देती हूं. तो जो honey है सबसे पहले benefit है कि ये बहुत जादा अच्छा ग्लो देती है आपको जिते बुद यावे करते हो मैं तो मुस्ली डियावे में इसको यूज़ करते हूं जो तिसरी तीज उसके बारे में है वो ये कि जो हनी होता है एसा एक्ट करता है कि नैच्रल ग्लो देता है तो यह हनी के benefits में बता चुकी हो हनी आप कोई भी उस कर सकते हो पर मैं आपको रिकमेंट करती हूं पतनजली का नी यूज करें आप मैं भी पतनजली का नी यूज करें यह बहुत अप्यादा प्यूर होता है एक्चुली पतनजली के प्रोडॉक्ट्स नॉर्मली बहुत प्य हो है विटामिनी की कैपस्यूल्स तो मैं ओल बेस्द विटामिनी कैपस्यूल यूज करिए अगर आपको ऊप्राइल या तो यह वाली कैपस्यूल होता है यह लिखाएयल ऑईल तो फेशियल और अगर आपकी केप्सुल में लेखा तो या आप उसको फेश के लिए उस करेंगे अधरवाइज ओ हैर्स के लिए है एड़ विटामिन एक की केप्सुल आपकी स्किन को एक अच्छा ग्लोग देगी आपकी स्किन में से एंप्रिटी सोने का लेगी आपकी स्कि को देखा लिए आप कैसे इस पूरे डिया वाइवाइ को बना सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं डिया वाइक को बनाना ओके फेंग्स मैंने आपकी तुम असमी है उसको काट लिया है और आप मैं बताने वाली हूँ हम इसका कैसे डियावाइ प्ट बनाएंगे फेस के लिए सबसे पहले आप कुस तरीकिस सा नहीं कर लेना है और यहां पर जूस को निकल लेए दिशना नहीं तो हम पर एक से दो आप जाहिए तो आप स्कूण है यहां पर जूस निकाल लेगा है एक से दोई स्पून जाई है एक स्पून पूरा फूल आप देख सकते हैं बस फेस के लिए अगर आप यूस करने तो यह एक स्पून पूरा फूल काफी है है के ऐस हमारी मैंने तो यहां निकाल लिया सैकेंड जीज वर्ला इसमें जो आप इस तरव जो बीज्चे आता है इसके इस उसको भी आप निकाल लेंगे कि यह फेस पर प्र अच्छे नहीं लगेंगे जो सेकेंड चीज में डालने वाली हूँ वह होगी हनी तो मैं यह अपन कर ले रही हैं एक चमज चमज और वनी अपको डालने पर नहीं रहा है जो सब्सक्राइब से तो यह तो लिए पर अंगी है जेते हैं एक दम पतली भी नहीं और एक तंद थिक भी नहीं ऐसी घाटी शी एड़ा लाणी जो नही दाली है विटामिनी की दो कैप्सियूल्स पहले से ही निकाल ली थी कैट्सूल्स इनको अपन करके यहां पर ऑईल इनको निकाल दे थी और बस इन सब को हम पर लेंगे अथ्छे से एक मिक्स दे रहते हैं अब देख सकते हैं बहुत अच्छा है एक ग्लोइंग मास्क बन गया है और हम इसको हाथ में लगा के बता देती है जब हाथ में आप फेस में जहां भी लगाओगे तो थोड़ा ट्रांस्परेंट से दिखेगा पदली सी कंसिस्टेंसी रखना है और इसको बस आपको 5-10 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ देना इसको नहीं आपको टच करना है कुछ नहीं करना है बस ऐसे स्कीन पर लगे लगया आप रेस्ट कर लीजे थोड़ी देर और इसको छोड़ देजे कि अपको फ्रेंड सब्सक्राइब और इसको आपको एक दिख लेज उसको आपको यूज़ पर देख सकते हैं इसको डेली बेसे पर भी उसकार सकते हैं गार यूज़ यूज़ करोगे तो यह बहुत अच्छ रिजल्ट आपको एक ही अफटे में आपकी एक शेडि लेयर आ अगर आपको यह DIY पसंद आपको तो आप इसको तीन से चार दिन के लिए फ्रीज में कोशुच करिएगा एर टाइट एक बॉक्स में फ्रीज में आप इसको रख सकते हैं इसमें कुछ नहीं होगा तीन चार दिनों तक अगर आपको यह मेरा DIY पसंद आता है तो चैनल को सबस् करने के बाद अब बैल ऐकन क्लिक कर जाना नेक्स वीडियो डालो तो आपको नॉटिफिकेशन मिल जाए वीडियो लाइक एंड कमेंट में बताना कैसा लगा नेक्स वीडियो आपको किस टॉपिक पर जीए मैं कुशुश करूंगी कबर अब करने की तब तक लिए बाई हम